हर इंसान सक्सेसफुल क्यों नहीं होता और जो सक्सेसफुल होते हैं उनके पीछे एक ऐसा कारण होता है जिसकी वजह से वो उस मुकाम पर पहुंचते हैं। और इस चीज़ को मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूं इस डेमो के साथ, और इस चीज़ से आप कंप्लीटली समझ जाएंगे कि हम कैसे सक्सेसफुल बन सकते हैं। And I like to say this कि ऐसी और वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल पर भी जा सकते हैं, Google Boy kautilya, जहां पर आपको कुछ मोटिवेटिंग, कुछ ट्रिप्स, कुछ हेल्पफुल, कुछ साइंस से रिलेटेड और हर अलग अलग वैरायटी की छोटी छोटी वीडियोस मिलेंगी जहां से आप बहुत ही कुछ अचीव और सीख सकते हैं। तो आप Google Boy kautilya जो कि मेरा चैनल है वहां पर भी विजिट करें। And now coming back to the demo, देखिए ये है पानी, इसका मतलब है this is very clear water and it shows clarity and this is how we are born. हम हमारे अंदर कोई फ्लॉ नहीं होता, कोई दिक्कत नहीं होती, हम बिल्कुल साफ होते हैं, हमारे अंदर कोई अवगुण नहीं होता। लेकिन then life happens. आपको कोई कहता है कि आप छोटे हो, कोई कहता है कि आप मोटे हो, कोई कहता है कि आपसे हो नहीं सकता, कोई कहता है कि आपका लेवल नहीं है, कोई ये भी तक भी कह देता है कि ये आपके बस की बात नहीं है, कोई कहता है कि आपसे कभी नहीं हो पाएगा। फिर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते, किसी सिचुएशन के चलते, किसी सरकमस्टांस के चलते आपके अंदर नेगेटिविटी भरती रहती है और उस क्लियर सॉल्यूशन से आप एक बिल्कुल ही डार्क सॉल्यूशन, यानी कि आप पॉजिटिविटी से नेगेटिविटी की ओर चले जाते हैं and then you become really really negative. और आपके अंदर जो सेल्फ टॉक्स है, आपकी जो कॉन्फिडेंस है, वो कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है और आप पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर चले जाते हैं। एंड then लोग क्विट कर जाते हैं, उनको लगता है कि मेरे से नहीं हो पाएगा एंड then I leave. लेकिन फिर कुछ सक्सेसफुल लोग होते हैं, फिर कुछ हिम्मती लोग होते हैं जो कि नेगेटिविटी को ख़त्म करने के बारे में सोचते हैं और वे पॉजिटिविटी से ऐसा करते हैं। तो पॉजिटिविटी ये तो बहुत ही सिंपल टर्म लगी। फिर लोग क्या करते हैं, जो एवरेज लोग होते हैं, जो नॉर्मल होते हैं, वे पॉजिटिविटी ऐड करने की सोचते हैं। वे थोड़ी पॉजिटिविटी ऐड करी, थोड़ा सा तो सॉल्यूशन क्लियर हुआ, थोड़ा सा तो उनके अंदर पॉजिटिविटी आई, लेकिन अब भी जो आपके अंदर का जो आपका नेचर है वो अब भी नेगेटिव है, वो अभी डार्क है। थोड़ी आप और ऐड करते हो और ऐसे ऐसे करते करते आप थक जाते हो, लेकिन आप अपना और पावर लगाते हो और इस बार आप एक बक आप फिर इसके बाद आप एक ग्लास के जितना नहीं, मतलब अगर आप रेशियो के अंदर ले, फिर आप एक बहुत ज़्यादा, एक बहुत ही बड़ा अप्रोच लेते हो और थोड़ा और धीरे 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 ऐड करते रहते हो, लेकिन अब भी कोई खासा फर्क नहीं पड़ता। अब भी जो आपका सॉल्यूशन है वो डार्क है, अब भी आपके अंदर नेगेटिविटी भरी हुई है। तो now the real thing comes into the play. कई लोग अब भी क्विट कर जाते हैं, कई लोग सोचते हैं कि अगर मैंने इतने एफर्ट्स लगा लिया, मैंने पॉजिटिविटी को हराने की इतनी सोच ली, मतलब नेगेटिविटी को हराने का इतना सोच लिया, मैंने इतनी सारी पॉजिटिविटी ऐड करी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, and then they quit. And now it's the time when the real and the successful people comes into the play, और वे एक ग्लास जितना नहीं, एक जग जितना नहीं, लेकिन एक बहुत ही पावरफुल अप्रोच लगाते हैं और बहुत ही लगातार सोचते रहते हैं, पॉजिटिविटी अपने अंदर लाते रहते हैं और वो सॉल्यूशन क्लियर होता है। और एंड में बहुत ही ज़्यादा पावर के साथ, बहुत ही ज़्यादा एफर्ट्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा अपने अंदर पॉजिटिविटी भर के एक ऐसे लेवल पर पहुंच जाते हैं, एक ऐसे मुकाम पर पहुंच जाते हैं कि उनके अंदर नेगेटिविटी का एक भी कण, एक भी एटम नहीं बचता, आप उसको ऐसे कह सकते हैं। और वे नेगेटिविटी को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर लेते हैं और कंप्लीट पॉजिटिव एप्टीट्यूड और एटीट्यूड को अपना लेते हैं। तो this is what successful people do. तो आपको समझ ही आ गया होगा कि सक्सेसफुल पीपल और नॉर्मल पीपल के बीच में क्या डिफरेंस होता है। सक्सेसफुल लोग पॉजिटिविटी को कभी भी नहीं छोड़ते। जो नॉर्मल लोग होते हैं वे थोड़ा पॉजिटिविटी ऐड करने के बाद रुक जाते हैं, थम जाते हैं, थक जाते हैं। लेकिन जो असली सक्सेसफुल लोग होते हैं वो पॉजिटिविटी को कभी भी नहीं छोड़ते, because positive thinking, positive aptitude is not what you have to do sometime. थोड़ा सा ऐड करना कभी कभार के बराबर है, लेकिन आपको पॉजिटिविटी को हर एक सेकंड के अंदर, हर एक टाइम के अंदर आपको अपने अंदर फिल करते रहना है और आपको पॉजिटिविटी का हाथ कभी भी नहीं छोड़ना, क्योंकि अगर आप पॉजिटिविटी को छोड़ देते हैं फिर आप क्विट करते हैं। और ऐसी कई और चीज़ें तो गया डेमो। अगर मैं आपको थोड़ा और बताऊं तो पॉजिटिव अगर हमको रहना है, अगर हमको सक्सेसफुल बनना है, तो हमें थोड़ी बहुत और चीज़ें को अभी याद में रखना होगा। जैसे कि लोग आलोचनाओं से, किसी की बात से, किसी के ताने से, किसी के सरकाजम से, किसी के काउंटर अप्रोच से थक जाते हैं, डर जाते हैं और वे अपने गोल को पीछे छोड़ देते हैं। वे भूल जाते हैं कि मेरे को क्या करना है और वे नेगेटिविटी के अंदर चले जाते हैं, they quit. जो उनका गोल होता है वे उसको नहीं अचीव करते। लेकिन जब आपके अंदर पॉजिटिविटी भरी हुई होती है तब ऐसा कोई भी ख्याल आपके मन के अंदर नहीं आता, and then you achieve whatever you can, then you can achieve your potential, your prodigy and even your talent. तो with this I'd like to end, and here it's me Kautilya Pandit. और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है।